जीवन तत्व जिग्यासा के लिए है ये चार पुर्शानत हैं धरम धरम अपवर्ग के लिए है धरम अपवर्ग के लिए है अपवर्ग का मतलब है भगवत प्राप्ति के लिए धरम है धरम अपवर्ग के लिए है धरम काम के लिए है धरम अर्थ के लिए नहीं है ये सबसे बड़ी समस्या है कि लोग धरम का काम करते है अर्थ कमाने के दन कमाने के लिए धरम अपवर्ग के लिए है धरम भगवत प्राप्ति के लिए है धरम के लिए नहीं है तो फिर धरम का के भोग करेंगे नहीं और तो धर्म के लिए जो भी धन है वो भगवान की सेव धर्म के काम में लगानी चाहिए तो फिर काम किसके लिए है काम जीवन निर्वा के लिए है जीवन चले इतना ही काम ना करनी चाहिए तो पिर जीवन काई के लिए है ये आपका प्रशन है जीवन तत्व जिग्यासा के लिए भागवत कहती है जीवन है तो ये जिग्यासा करो अथत्व ब्रह्म जिग्यासा अब हम इस धर्ती पे कहां से आए हैं कब तक रहेंगे कहां जाना है जो तत्व है उसकी जिग्यासा ज चलके अपने गंतवे स्थामन को प्राप्त करना यात्री के लिए आवशक होता है ऐसे जीवन की यात्रा में अपने भगवान के चर्णू की प्राप्ति करना प्रेम की प्राप्ति करना प्रमधाम की प्राप्ति करना ये तत्व जिग्यासा जीवन का लक्ष है